नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका PHOENIX ACADEMY यूट्यूब चैनल पर। सभी बच्चे आशा करते हैं जबरदस्त मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, सभी लोग बहुत अच्छे से पढ़ रहे होंगे। और सभी लोगों को मैं बताना चाहता हूं कि बहुत बेहतरीन क्लास चलने वाली है आज, lucent शानदार SCIENCE SPECIAL। सब बच्चों का कहना था कि सर रेलवे के लिए कुछ आप करिए, रेलवे एलपी की वैकेंसी है, टेक्नीशियन की वैकेंसी है, आरपीएफ एसआई और कांस्टेबल की वैकेंसी है, एसएससी की कई सारी वैकेंसी है, जहां पर एक प्रकार से साइंस का वेटेज बहुत ज्यादा बढ़ता जा रहा है। तो कहने का मतलब हमने डिसाइड किया है कि थोड़ी सी साइंस बिल्कुल बेहतरीन तरीके से आपको मैं पढ़ाऊंगा चैप्टर बाय चैप्टर, जिससे आपके एक एक कॉन्सेप्ट बिल्कुल विधिवत तरीके से क्लियर हो जाएंगे और वहां से एक भी प्रश्न आपका फंसना नहीं चाहिए, सारे प्रश्न बिल्कुल अच्छे से हो जाने चाहिए। ठीक है, हाँ, राम राम, जय श्री कृष्णा। बिल्कुल गायत्री मंत्र से इस क्लास की शुरुआत करते हैं। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। जय माता गायत्री की। सभी बच्चों को बिल्कुल जबरदस्त तरीके से ताकत दें और एनर्जी दें, जिससे अच्छे से पढ़ाई से कर सके। सब लोग उस कहना चाहते हैं कि आप सब लोग वीडियो को जोरदार तरीके से लाइक कर दें और शेयर कर दें अपने सभी साथियों के साथ, जिससे इस क्लास में ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़कर अध्ययन कर सके और पढ़ाई कर सके। और ये मान लीजिएगा बहुत बेहतरीन क्लास आपकी होने वाली है। ठीक है, सबसे पहले तो यहां पर एक मोटिवेशन लाइन है, पछताने के लिए पूरी उम्र पड़ी है, पछताने के लिए पूरी उम्र पड़ी है, सवार लो इस पल को, यही जिंदगी बदल, बदलने की घड़ी है। पछताने के लिए पूरी उम्र पड़ी है, सवार लो इस घड़ी को, यही जिंदगी बदलने की घड़ी है। साथियों मैं आपको बता दूं, जितने लोग पूछते हैं कि सर आपका जीके जीएस का क्या पूरा फुल बैच है, बिल्कुल है, त्रिशूल 3.0 जिसमें सारे सब्जेक्ट कराए गए। और ये जो प्राइस आपको दिख रहा है, यहाँ पे कूपन कोड बस आपको यूज करना होता है, जिसका नाम है राम ट्वेंटी। क्या नाम है? राम ट्वेंटी। क्लियर है? अब मैं बता दूं, जितने भी लोग, ये बैच नया लॉन्च हुआ है और इस बैच की सबसे खास बात, ये 2499 का है। और इस बैच की सबसे खास बात, अगर आप इसमें 10 अप्रैल से पहले जुड़ रहे हो तो फाउंडेशन बैच 2.0 कूपन कोड लगा देना। उस कूपन कोड का नाम है राम फिफ्टी, राम फिफ्टी। 1750 रुपए में 3499 वाला बैच मिल जाएगा। क्या खास बात है, मैथ पूरी स्पेशल मिलेगी, त्रिशूल बैच पूरा मिलेगा, हिंदी का महासंगम बैच मिलेगा, रीजनिंग का तार्किक बैच मिलेगा। बहुत ही ये मान लीजिएगा बच्चों की डिमांड पे फाउंडेशन बैच 2.0 लॉन्च हुआ है।
अब बहुत लोग कहते हैं सर मुझे सिर्फ साइंस पढ़नी है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, और तो ये 599 का नहीं है, यहाँ पे कूपन कोड लगाना राम ट्वेंटी, क्लियर है? अच्छे से आप इसको ज्वाइन हो सकते हो। मिलेगा कहां पर? तो PHOENIX ACADEMY Unnao Google Play Store से ऐप डाउनलोड कर लेना। किसी प्रकार की समस्या के लिए इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो। पेड कोर्स में जाओगे सारे बैचेस आपको दिख जाएंगे। शुरू करते हैं क्लास को एक शानदार तरीके से, ठीक है? बिल्कुल lucent शानदार, तो lucent शानदार तरीके से पढ़ने के लिए सब लोग उपस्थित हो गए, पढ़ना भी है। और ये रही हमारा इंस्टा आईडी Raghav Gupta dot ninety four, इस पर आप हमें फॉलो कर सकते हो, कोई भी डाउट पूछ सकते हो, मैसेज कर सकते हो आप, ठीक है। चलिए क्लास शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने कहा कि साइंस बिल्कुल शानदार BASIC से हमें सीखनी है, तो बिल्कुल सीखनी है। सबसे पहले तो मैं बात यहां पे कर लेता हूं साइंस में। साइंस में सबसे पहले जो मैं बात करूंगा वो बात करूंगा किसकी, तो मैं बात करे ले रहा हूं। सबसे पहले मैं साइंस की अगर बात करूंगा तो BASIC से कि साइंस जो वर्ड है, साइंस वर्ड जो तुम लोग सुना करते हो कि आखिरकार साइंस वर्ड किससे बना है, कैसे क्या है, इसका अर्थ क्या है, तो मैं आपको बताना चाहता हूं, बहुत ध्यान से सुनते चलो। सिर्फ साइंस शब्द जो बना है ना वो किससे बना है? साइंस वर्ड जो बना है वो साइंटिया वर्ड से बना है। किससे बना हुआ है? साइंटिया। साइंटिया वर्ड से बना है साइंस, याद कर लेना। और अगर तुमसे कहा जाए साइंटिया वर्ड जो है वो किस भाषा का शब्द है, तो याद कर लेना साइंटिया शब्द से जो साइंस बना है, ये जो शब्द है ये लैटिन भाषा से बना हुआ है। किस भाषा से? लैटिन भाषा से। अब यहीं पर मैं आपको बता दूं बहुत ध्यान से कि जो साइंटिया का अर्थ होता है, साइंटिया का जो अर्थ होता है वो अर्थ क्या होता है, तो साइंटिया के दो अर्थ निकल के आते हैं। उन दो अर्थों का मतलब क्या है? एक अर्थ होता है नॉलेज, नॉलेज, और नॉलेज का मतलब होता है ज्ञान। क्या मतलब होता है? ज्ञान। और एक अर्थ होता है टू नो, टू नो जिसको हम लोग बोलते हैं जानना। क्या बोलते हैं? जानना। क्लियर है? तो कहने का मतलब साइंस के ये दो एक प्रकार से साइंटिया के अर्थ हैं। तो आप आराम से बिल्कुल इसको बता सकते हो जबरदस्त तरीके से। कई प्रकार की आपने साइंस देखी होगी, लेकिन साइंस में कुछ मैं आपको बता दूं बहुत बेहतरीन तरीके से जिनके जनक पूछे जाएंगे। जैसे साइंस में सबसे पहले मैं बात कर लूं, यहां पर एक तरफ हो जाएगा नाम, जैसे तुमसे सबसे पहले कहा जाएगा फिजिक्स। फिजिक्स मतलब अगर तुमसे कह दिया गया फिजिक्स के जनक बताओ, फिजिक्स के जनक बताओ, इधर क्या नाम लिखोगे? जनक, फादर। तो अगर तुमसे कहा जाए कि भौतिक विज्ञान के जनक कौन है, किसके? बिल्कुल बच्चे, भौतिक विज्ञान के अगर तुमसे जनक कहा जाए तो क्या नाम लगाओगे? तो सबको पता होना चाहिए भौतिक विज्ञान के जनक न्यूटन जी को कहते हैं।
न्यूटन साहब को फिजिक्स का जनक माना जाता है। लेकिन यहीं पे सवाल एक बहुत बेहतरीन तरीके से बन जाता है कि मॉडर्न फिजिक्स के कौन है? मॉडर्न फिजिक्स जिसको बोलते हैं आधुनिक भौतिकी, आधुनिक भौतिकी। तो आधुनिक भौतिकी के जनक कौन है? तो आधुनिक भौतिकी के जनक बच्चे लिख लेना अल्बर्ट आइंस्टीन, अल्बर्ट आइंस्टीन। तो केवल जब भौतिकी के जनक पूछे जाएं तो न्यूटन बताइएगा, आधुनिक भौतिकी के पूछे तो अल्बर्ट आइंस्टीन बताइएगा। फिर यहीं पे बात आ जाएगी रसायन विज्ञान के जनक बताओ, तो रसायन विज्ञान के जनक आप सबको पता होगा, जिनको बोलते हैं लेवासिए। क्या बोलती है? लेवासिए। किसके फादर हैं? केमिस्ट्री के। क्लियर है? फिर बच्चे यहीं पे तुमसे बात आ जाएगी कि जीव विज्ञान के बताओ, किसके? जीव विज्ञान के। जीव विज्ञान जिसको कहते हैं बायोलॉजी, और जीव विज्ञान के जो जनक के अगर नाम की बात करेंगे तो उनका नाम पड़ेगा बच्चे यहाँ पे अरस्तु। अरस्तु जो है वो जीव विज्ञान के बेटा क्या है? जनक है, याद कर लेना। जब जीव विज्ञान के अरस्तु हैं तो तुमसे कहेगा जंतु विज्ञान के बताओ, जंतु विज्ञान के जिसको बोलते बच्चे एक प्रकार से बहुत ध्यान से याद कर लेना, आ, इसके भी कौन है? इसके भी हैं अरस्तु, ठीक है। उसके बाद तुमसे कहेगा यहां पे चिकित्सा विज्ञान के बताओ, चिकित्सा विज्ञान के। तो जब चिकित्सा विज्ञान की अगर बात करेगा तो चिकित्सा विज्ञान बच्चे लगा देना एक प्रकार से, इनको क्या बोलते हैं? हिप्पोक्रेटस, हिप्पोक्रेटस। क्लियर है? आशा करते हैं ये बात सारी सारी सबको आपको समझ में आ गए होंगे, सारे के सारे। ये एक प्रकार से जनक है सबको। चलो बहुत बढ़िया, जबरदस्त तरीके से। हाँ सभी लोग भाई वीडियो को क्या कर दो, एक बार लाइक कर दो जोरदार तरीके से, बहुत बढ़िया क्लास। तो ये जनकों में बात आ गई, ठीक। अब सबसे पहले जो बात निकल के आती है, जो हमें पढ़ना है, जो बहुत ध्यान से समझना है, वो क्या समझना है? तो साइंस में, फिजिक्स में जब बात करते हैं तो एक चैप्टर बहुत प्यारा सा होता है जिससे सवाल बहुत बढ़िया आते हैं। क्या नाम है उसका? नाम है सरल आवर्त गति। सरल आवर्त गति। अब सरल आवर्त गति बच्चे जिसको बोलते हैं simple periodic motion, simple periodic motion. और मैं बता रहा हूं ये पूरा चैप्टर सिर्फ और सिर्फ इस पर आधारित है। टी बराबर two pi under root L upon G. इससे ज्यादा हमें पढ़ना नहीं है, इससे कम भी हमें नहीं पढ़ना है। पूरा का पूरा जो ये चैप्टर है इस पर आधारित है और सारे के सारे प्रश्न सवाल मैं इस पर करवा दूंगा, सारे के सारे, बस आप देखते चलो। कैसे?
भाई सबसे पहले तो यह बात बताओ, सरल आवर्त गति कहते किसे? तो आप सबको पता होता है एक दृढ़ बिंदु होता है, ये दृढ़ बिंदु है और इस पर कोई लोलक लटक रहा होता है, इसको क्या बोलते हैं? लोलक, लोलक कह लो या पेंडुलम कह लो, कुछ भी कह लो, लोलक कह लो या पेंडुलम कह लो, कुछ भी कह लो, ठीक। और ये लोलक एक प्रकार से गति करता है, एक बार इतनी दूरी तय करता है, फिर अपने स्थान पे वापस आता है, फिर इधर इतनी दूरी तय करता है। तो कहने का मतलब जब लोलक के द्वारा या पेंडुलम के द्वारा किसी निश्चित पथ पर निश्चित दिशा में एक निश्चित दूरी तय की जाए, फिर पुनः उसी मार्ग पर वापस आ जाए, तो उस गति को हम लोग बोलते हैं क्या? इस गति को कहते हैं आवर्त गति। इस गति को बेटा बोलते हैं आवर्त गति, जिसको बोलते हैं पीरियाडिक मोशन। क्या बोलते हैं? Periodic motion. क्लियर है? तो इतनी बात तुम यहां पे जबरदस्त तरीके से ये याद कर लेना। अब इसके बाद बहुत ध्यान से बात समझ लेना, बहुत ध्यान से क्या समझोगे तो मैं बता रहा हूं आपको। तो अब इतनी बात समझ में आ गई। सबसे पहला तो यह आता है कि सरल लोलक का आवर्तकाल बताओ, सरल लोलक का आवर्तकाल बताओ। तो अगर तुमसे कहा जाएगा तो सरल लोलक का अगर आवर्तकाल की बात कर ली जाए तो तुम लोग कहोगे सर एक सेकंड होता है, जबकि सरल लोलक का आवर्तकाल एक सेकंड नहीं होता है, सरल लोलक का आवर्तकाल दो सेकंड होता है। याद कर लेना, बहुत प्यारा सा सवाल ये भी आता है कि सरल लोलक का आवर्तकाल बताओ तो दो सेकंड आप यहां पे बता ले जाना। क्लियर है? चलो इसके बाद बहुत ध्यान से बात समझना, क्या समझोगे आप? अगला सवाल क्या बनेगा? ये जो हमने फार्मू, पहली बात तो ये डेफिनेशन समझ में आ गई होगी, किसी लोलक के द्वारा किसी निश्चित पथ पर निश्चित दूरी तय करके पुनः उसी मार्ग पे वापस आना ही क्या कहलाता है बच्चे? आवर्त गति कहलाता है। क्लियर है? इतनी चीज की आप बिल्कुल बहुत ध्यान से बात समझ लेना। उसके बाद समझ लेना जो मैंने फार्मूला लिखा है यह है क्या? टी का अर्थ यहां पर है आवर्तकाल, टी का मतलब क्या होता है? आवर्तकाल, ठीक है। एल का मतलब क्या होता है? तो एल का मतलब लिख लेना लोलक की लंबाई, लोलक की लंबाई, पूरा का पूरा खेल इसी से है, ये मान लीजिएगा, लोलक की लंबाई। जी का मतलब क्या है? जी का मतलब है गुरुत्वीय त्वरण, गुरुत्वीय त्वरण, ठीक है। तीन चीजें यहां पर आपको दिख रही थी चर राशि के रूप में, मैंने बता दिया। टू पाई से यहां पर कोई लेना देना नहीं है और ना इसका होगा मतलब। अब यहां पर आप एक चीज देख रहे होगे, जो टी है आवर्तकाल, वो एल के क्या है बच्चे? प्रोपोर्शनल है, मतलब अनुक्रमानुपाती है, अनुक्रमानुपाती है। तो कहने का मतलब एक चीज तो ये पता चली कि T proportional under root L. इससे ये पता चलता है, बहुत ध्यान से बात समझ लेना, जो चीज जिसके अनुक्रमानुपाती होती प्रोपोर्शनल होती है, जो फर्क इस पर पड़ेगा वही फर्क इस पर पड़ेगा। अगर एल बढ़ रही है तो टी भी बढ़ रहा है, अगर एल घट रही है तो टी भी घट रहा है। यह चीज बहुत ध्यान से याद कर लेना, ठीक। फिर यहीं पर ध्यान दीजिएगा, T proportional to one upon G, क्योंकि जी जो है वो क्या है इसके इनवर्स प्रोपोर्शनल। इनवर्स प्रोपोर्शनल का मतलब यह हो गया बच्चे कि अगर टी बढ़ रहा तो जी घट रहा, जी घट रहा तो ये बढ़ रहा, ये बढ़ रहा तो ये घट रहा। पहले तो ये बात बताओ कमेंट करके, समझ में आ गई कि नहीं आ गई? जल्दी से सभी लोग कमेंट करके बता दो। सारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे, बस आप पढ़ते चलो सारे एग्जाम्स के लिए। इतनी बात आपको समझ में आ गई है? चलो बहुत बढ़िया। हाँ, ये मेन चीज ध्यान लो, ये चीज ध्यान कर लो, जो टी है आवर्तकाल टाइम पीरियड, वो लोलक जो पेंडुलम की लेंथ होती है उसके अनुक्रमानुपाती है। अगर ये बढ़ेगा तो ये बढ़ेगा, ये घटेगा तो ये घटेगा। और जो टी है वो जी के इनवर्स प्रोपोर्शनल है, व्युत्क्रमानुपाती। अगर ये बढ़ेगा तो ये घटेगा, ये घटेगा तो ये बढ़ेगा, मतलब जस्ट अपोजिट होगा मामला। क्लियर है? इतनी बात समझ में आ गई? अब बात समझ लेना। हाँ आर एन चौधरी बिल्कुल बेटा, सभी लोग एक बार बस वीडियो को क्या कर दो, शेयर कर दो यार साथियों के साथ, सभी साथियों के साथ वीडियो को क्या कर दो बच्चे, शेयर कर दो धमाकेदार तरीके से, ठीक है। हाँ नेक्स्ट देखो, अब यहां पे सबसे पहला सवाल बात समझ लेना, जो सवाल आते हैं क्या आता है तो बात समझ लेना। पेंडुलम, चाहे सरल लोलक बोलो चाहे पेंडुलम, पेंडुलम की लंबाई बढ़ाने पर जो पेपर में सवाल आते हैं, लंबाई बढ़ाने पर उसके आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा, उसके आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा, उसके आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा। क्लियर है? अब इस तरह के सवाल आएंगे, ऑप्शन तुम्हारे पास लिखे होंगे, आवर्तकाल बढ़ेगा, आवर्तकाल घटेगा, कोई प्रभाव नहीं। फोर्थ ऑप्शन, पहले बढ़ेगा फिर घटेगा। इतनी बात समझ में आई। तो इतने कहने का मतलब है इतने ऑप्शन आ गए आपके पास। अब सवाल करना है, ठीक। अब तुम सोचोगे सर इस तरह के सवाल कैसे मैं कर पाऊंगा, पूरा का पूरा चैप्टर और इस तरह के सवाल बच्चे केवल ये आपको रटना है। T बराबर two pi under root L upon G, केवल इतना रटना है। क्लियर है मेरे लाल? बिल्कुल बच्चे लाइव क्लास चल रही है अमृता बेटा, सभी लोग समझ लो, बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ते चलो आप सब। तो इतनी बात समझ में आई। तो कहने का मतलब अब इस सवाल कैसे कर पाओगे आप? मैंने बताया T proportional to L upon G, L जिसके अनुक्रमानुपाती है और G जो है वो इसके व्युत्क्रमानुपाती है। पेंडुलम की लंबाई, लंबाई का मतलब किससे? L से। लंबाई का मतलब किससे? L से। फिर उसका मतलब बच्चे किस पर प्रभाव डालने की बात कर रहा है? आवर्तकाल पर। आवर्तकाल यहां पर क्या है? T है। तो एक चीज तुम देख रहे हो कि लंबाई क्या की जा रही है यहां पे, बढ़ाने पर। अगर लंबाई बढ़ा दो तो उसके आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? मैंने सिंपल सा कॉन्सेप्ट बताया कि अगर ये दोनों अनुक्रमानुपाती है, एक बढ़ेगा तो दूसरा बढ़ेगा, एक घटेगा तो दूसरा भी घटेगा। तो लंबाई बढ़ाने पर आवर्तकाल भी तो बढ़ेगा, क्योंकि ये बढ़ेगा तो ये बढ़ेगा, तो आवर्तकाल यहां पर आंसर क्या लग जाएगा बच्चे? बढ़ेगा लग जाएगा। आवर्तकाल क्या हो जाएगा? बढ़ेगा। क्लियर है? तो बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। पहला सवाल हो गया इस चैप्टर का। दूसरा सवाल, पूरा सवाल सेम है, सिर्फ केवल और केवल काम क्या करना है, पूरा सवाल सेम है, यहां पे केवल इतना है, लंबाई घटाने पर, लंबाई घटाने पर आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा, आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा। पूरा सवाल सेम है, सिर्फ और सिर्फ शब्दों का फेर है, बस इतना बताना है तुम्हें, ठीक। अब बच्चे यहां पर तुमने देखा कि फिर वो इसी तरह सवाल आ गया, सिर्फ लंबाई की बातचीत कर रहा है और आवर्तकाल की। और तुमने देखा हुआ फार्मूले में कि जो टी होता है वो एल के क्या होता है, प्रोपोर्शनल होता है। लंबाई इस बार क्या कर रहा है बच्चे, घटा रहा है, तो आवर्तकाल भी क्या होगा, घटेगा। तो यहां पर आंसर क्या आ जाता, घटेगा।
आवर्तकाल घटेगा। क्लियर है? अब इसका अपोजिट करके भी पूछ सकता है कि पेंडुलम के आवर्तकाल कम होने पर उसकी लंबाई पर क्या प्रभाव पड़ा। तो भाई आवर्तकाल कम करोगे तो लंबाई भी कम होगी, आवर्तकाल बढ़ाओगे तो लंबाई भी बढ़ेगी। अभी इसका लंबाई से पूछा था, आवर्तकाल पर प्रभाव कह रहा था, अब यहां पर आवर्तकाल बढ़ा के लंबाई पूछ सकता है, तो बात तो वही हो जाएगी। तो बच्चे एक प्रकार से कमेंट करके बताओ समझ में आया कि नहीं आया। इस तरह के बहुत सारे सवाल हैं जो मैं आपको सिर्फ और सिर्फ इससे करवा दूंगा, सिर्फ और सिर्फ इससे करवा दूंगा। और आज के बाद ये चैप्टर जैसी नामक बीमारी को आप जड़ से मिटा दोगे। हाँ, जितने भी लोग पढ़ लेंगे साइंस हमसे, ये मान लीजिएगा पेपर में सवाल अब गलत होने वाला बिल्कुल नहीं है, ये मान लीजिएगा। तभी कह रहे हैं सभी लोगों को शेयर कर दो जो लोग नहीं आ पाए, और जो लोग आ चुके हैं और जिन्होंने अभी वीडियो को लाइक नहीं किया तो उनसे रिक्वेस्ट है कि सभी लोग वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर दो। ठीक है, मजा आ गया कि नहीं आया? समझ में आया हो तो लाइक करिएगा। हाँ, कोई दिक्कत हुई तुम्हें? अभी दिक्कत इससे बड़े भी सवालों में नहीं होगी, अभी तो इसमें भी नहीं होगी, अभी आगे भी नहीं होगी, बिल्कुल पक्का बता रहे हैं तुमको हम। हाँ, गारंटी है इस बात की। बिल्कुल बिल्कुल, अनुक्रमानुपाती डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, तो वो बढ़ेगा तो वो बढ़ेगा आराम से, सिर्फ और सिर्फ इसी फार्मूले से बता लोगे। शाम सात बजे क्लास मिलेगी आपको, ये शाम सात बजे। इतनी बात समझ में आ गई? अब मेरे लाल बहुत ध्यान से बात समझ लेना, क्या समझोगे तो बात समझ लेना। हाँ, तीसरा सवाल, किसी पेंडुलम, किसी पेंडुलम का आवर्तकाल बढ़ाने पर, बढ़ाने पर उसके गुरुत्वीय त्वरण पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
क्या प्रभाव पड़ेगा? क्लियर है? कहने का मतलब। अब बालक यहां पे बहुत ध्यान से बात समझ लेना, इतनी बात समझ में आ गई। अब देखो यहां पर तुम्हें पता है फार्मूला बस इतना पढ़ा है तुमने, T बराबर टू पाई एल अपान जी, यही तो पढ़ा। इस बार बताओ तुम्हें किसकी बात कर रहा, आवर्तकाल की, मतलब वहां पे T जरूरी है, बढ़ाना है, बढ़ा दिया T को, बढ़ा दिया हमने। गुरुत्वीय त्वरण, गुरुत्वीय त्वरण मैंने बताया था वो क्या है जी, इनवर्स प्रोपोर्शनल। तो T जब बढ़ेगा और आपको पता है T के व्युत्क्रमानुपाती है, उल्टा है, तो T हमने जब बढ़ा दिया तो G क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो प्रभाव क्या पड़ेगा बच्चे, घटेगा, गुरुत्वीय त्वरण घटेगा, क्योंकि आवर्तकाल लोलक का और गुरुत्वीय त्वरण एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं। आराम से बता ले जाओगे, ठीक है, आराम से बता ले जाओगे, एक परसेंट तुम्हारा सवाल गलत नहीं होगा। तो ये आराम से हो गया। अब यहीं पे चार नंबर अगर सवाल मैं आपसे बना देता, क्या कहता, बस इतना ही कहता कि आवर्तकाल है, आवर्तकाल बच्चे घटाने पर, आवर्तकाल घटाने पर, आवर्तकाल घटाने पर गुरुत्वीय त्वरण पर क्या प्रभाव पड़ेगा, ग्रेविटी पर क्या प्रभाव पड़ेगा, बताओ, बताओ भाई। कुछ कठिन पूछा नहीं पूछा। आवर्तकाल की बात कर रहा है, आवर्तकाल की मतलब टी लाना जरूर है, घटाने पर टी घटा दिया हमने, और प्रपो, इनवर्स प्रोपोर्शनल होता है जी, क्योंकि त्वरण की बात कर रहा, लंबाई की कहीं बात नहीं कर रहा। तो आवर्तकाल अगर घटाओगे और ये दोनों एक दूसरे के उल्टा होते, ये घटाओगे तो ये क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, तो प्रभाव क्या पड़ेगा, गुरुत्वीय त्वरण इस बार बढ़ेगा। हो गए आराम सर से, चार सवाल आराम से तुम्हारे हो गए। सवाल क्या भाई साहब, पूरा का पूरा बेहतरीन तरीके से पढ़ जाओगे आप, ठीक है, हाँ बहुत बढ़िया। तो तुम मुझे कमेंट करके बता दो समझ में आया कि नहीं आया, जल्दी से बताओ बेटा। ये न्यू वाली lucent पढ़ा रहा हूं मैं, न्यू वाली, हाँ जबरदस्त बेहतरीन, आ गया समझ में, मजा आया, बहुत बढ़िया जबरदस्त। अब देखो अगला सवाल बच्चे, अगला सवाल क्या कह रहा है, पेंडुलम को, पेंडुलम को पृथ्वी तल से, पृथ्वी तल से ऊपर या नीचे ले जाने पर, पृथ्वी तल से ऊपर या नीचे ले जाने पर उसके आवर्तकाल पर, आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या प्रभाव पड़ेगा भैया? इस बार सवाल बिल्कुल अलग लेवल का पूछ लिया। तो भाई मैं आपको बता दूं, बहुत ध्यान से बात समझ लेना। ये जो पृथ्वी तल है ना, बहुत अच्छे से याद कर लेना। पृथ्वी, पृथ्वी पर यह क्या होती बच्चे, पृथ्वी पर याद कर लेना, ये होती विषुवत रेखा, जिसको कहते हैं भूमध्य रेखा। इसको क्या बोलते हैं, इक्वेटर बोलते हैं। और ये क्या कौन सा है, ये ध्रुव। लेकिन ये ध्रुव कौन सा बच्चे, नॉर्थ पोल। और ये वाला ध्रुव कौन सा है, साउथ पोल। ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है। मतलब ऊपर वाला उत्तरी ध्रुव है, नीचे वाला दक्षिणी ध्रुव है। ये बात आपको पता होनी चाहिए बिल्कुल जबरदस्त तरीके से। बताओ पता है कि नहीं पता है? पहले बताओ, समझ में आ, ये बात पता है नहीं पता तुम्हें? भाई ध्रुव तो पता होगा ना, बस मेन चीज तो यही है ना, तुम लोग इतना भी नहीं जानते हो कि ध्रुव किसे कहते हैं, वो किसे कहते हैं। चलो इधर देखो, अब एक शब्द तुमने सुना होगा स्मॉल जी का। तो अगर जब स्मॉल जी की बात करेंगे, जिसको बोलते हैं जी बराबर, खूब पढ़े हो तुम, तो याद कर लेना ध्रुवों पर जो होता है ना स्मॉल जी, वो अधिकतम होता है। अधिकतम मतलब मैक्सिमम। और आपने जी की वैल्यू वहां पर पढ़ी होगी 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर पढ़ी है। और जब भूमध्य रेखा की बात आ जाएगी तो यहां पर जो जी होता है वो मिनिमम होता है। और जब जी यहां पे मिनिमम होता है मेरे लाल, तो याद कर लेना इस जी की वैल्यू यहां पर होती है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। इसीलिए तुम दो वैल्यू यूज करते हो जी की, एक यूज करते हो 10 वाली, एक यूज करते हो 9.8 वाली। ठीक है, बहुत अच्छे से याद कर लेना। चलो अब बहुत ध्यान से बात समझ लेना मेरा। पृथ्वी तल से चाहे आप ऊपर जाओ चाहे नीचे जाओ, हमेशा याद कर लेना जी का मान घटता है।
पृथ्वी तल से चाहे आप ऊपर जाओ चाहे नीचे जाओ, जी का मान हमेशा क्या होगा? घटेगा। चाहे पृथ्वी तल से ऊपर जाओ चाहे पृथ्वी तल से नीचे जाओ, जी का मान हमेशा घटेगा। तो अब एक बात बताओ, पेंडुलम को तुम पृथ्वी से चाहे ऊपर ले जाओ चाहे नीचे ले जाओ, जी का मान तो हमेशा क्या होगा बच्चे? घटेगा। क्लियर है? तो कहने का मतलब है T inverse proportional to G. अब पृथ्वी तल से चाहे ऊपर ले जाओ चाहे नीचे ले जाओ, जी का मान क्या होगा? घटेगा। तो टी क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा, क्योंकि जो आवर्तकाल है वो गुरुत्वीय त्वरण के क्या होता है? व्युत्क्रमानुपाती होता, उल्टा होता। तो इस प्रकार टी क्या हो जाएगा बच्चे? बढ़ जाएगा। तो यहां पर आंसर याद कर लेना, आवर्तकाल चाहे पृथ्वी तल से ऊपर जाए चाहे नीचे जाए पेंडुलम, तो उसका आवर्तकाल हमेशा क्या हो जाएगा? बढ़ेगा। लग गया आंसर तुम्हारा, क्योंकि मैंने तुमको कॉन्सेप्ट समझाया, मैंने तुमको कॉन्सेप्ट समझाया, आप अच्छे से बता ले जाओगे। हाँ बहुत बढ़िया, सब लोग बता ले जाओगे? बताओ भैया, कमेंट करके बताओ, समझ में आ गया ना? बताओ किसको किसको ये बात समझ में आ गई है? मैंने ये भी बता दिया जी का मान जो अधिकतम होगा वो कहां पर होगा? ध्रुवों पर होगा मेरे लाल, चाहे वो नॉर्थ ध्रुव हो चाहे वो सार्थ पो, साउथ पोल हो। और भूमध्य रेखा पर जी का मान याद कर लेना न्यूनतम होता, मिनिमम कितना? 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ठीक है, हाँ बिल्कुल, अभी नेहा सिंह बता रहे हैं, आप परेशान मत हो। समझ में आया कि नहीं आया बस इतना बताओ, फिर उसके बाद आगे। अगर आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते रहो यार आप सब, हाँ क्योंकि आपका लाइक और शेयर इंपॉर्टेंट है इस समय। बहुत बढ़िया, अब मेरे लाल बहुत ध्यान से बात समझ लेना, क्या समझोगे? अब सिक्स नंबर यहां पे पेंडुलम को, पेंडुलम को उपग्रह पर ले जाने पर, उपग्रह पर ले जाने पर आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? ले जाने पर आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? ठीक है, तो मेरे लाल हमेशा याद कर लेना, जब उपग्रह की बात आ जाए तो उपग्रह पर जी का मान जीरो होता है। उपग्रह पर जो जी का मान होता है वो क्या होता है? जीरो। अब एक बात बताओ, आवर्तकाल और आवर्तकाल का पूछ रहा तो टी तो इसके इनवर्स प्रोपोर्शनल होता, और जब जीरो हो जाएगा, और जब जी यहां पे जीरो हो जाएगा तो टी क्या हो जाएगा? अब एक बात बताओ, आपको पता है जीरो मतलब ये शून्य है, तो उसका अपोजिट क्या है? अनंत। इतना ज्यादा है कि जिसकी कोई गणना ही नहीं की जा सकती। तो कहने का तात्पर्य जब जी जीरो है तो टी क्या हो जाएगा? अनंत। याद कर लेना, आवर्तकाल यहां पर क्या हो जाएगा? अनंत उपग्रह पर। किसी अगर पेंडुलम को आप ले जा रहे हो तो, क्यों? क्योंकि आपको पता है जीरो का उल्टा क्या होता है? अनंत होता है, इन्फिनाइट होता बच्चे। ठीक है, कोई चीज अगर जीरो है तो जीरो का उल्टा क्या है? अनंत। क्लियर हो गया ये बात बच्चे? नेहा, नेहा बेटा आपका डाउट ये क्लियर हो गया? हाँ, ये भी बात समझ में आ गई आपको? चलो आगे आओ। गर्मियों में, गर्मियों में पेंडुलम के आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? पेंडुलम के आवर्तकाल पर, आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? एक सवाल यह है और दूसरा सवाल यह है, सर्दियों में पेंडुलम के आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा मेरे लाल? दो सवाल यहां पर मैं लेकर आया हूं, एक गर्मियों में और एक सर्दियों में, दोनों की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। हाँ, दोनों की जब बात कर रहा हूं तो आपको बताना है यहां पे। अब एक बात सुन लेना बहुत ध्यान से, गर्मियों में एक प्रकार से याद कर लेना, गर्मियों में T proportional to under root L होता है, गर्मियों में लोलक की लंबाई बढ़ जाएगी तो आवर्तकाल भी क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। तो गर्मियों में पेंडुलम के आवर्तकाल क्या पर क्या प्रभाव पड़ेगा? आवर्तकाल बेटा बढ़ेगा। और जब आवर्तकाल बढ़ेगा मतलब समय ज्यादा लग रहा है तो घड़ी कैसी चलेगी? तो याद कर लेना, गर्मियों में घड़ी जो हो जाएगी वो सुस्त हो जाएगी। होता नहीं है भाई, गर्मी में इतनी गर्मी लग रही कि आराम आराम काम हो रहा, ठीक है, आराम आराम काम हो रहा। तो कहने का मतलब है बहुत अच्छे से बता सकते हो आप कि गर्मियों में पेंडुलम की लंबाई बढ़ जाएगी, जिससे आवर्तकाल भी बढ़ेगा और घड़ी जिससे क्या हो जाएगी, स्लो चलने लगेगी, सुस्त चलने लगेगी, बता सकते हो आप, ठीक है। इधर आ जाओ, सर्दियों में पेंडुलम के आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? सर्दियों में बच्चे जो एक प्रकार से लोलक की लंबाई है ना वो कम हो जाएगी, और ये कम हो जाएगी तो आवर्तकाल भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो आवर्तकाल पर जो प्रभाव पड़ेगा, आवर्तकाल क्या हो जाएगा, घटेगा।
और घड़ी मतलब क्या हो जाएगी? तेज चलेगी, याद कर लेना। सर्दियों में घड़ी जो हो जाएगी सुस्त की बजाय क्या हो जाएगी बच्चे? तेज हो जाएगी सर्दियों में। तो दोनों के दोनों कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से आप बता सकते हो जबरदस्त तरीके से, ठीक है। तो बस मुझे इतना बता दो कि आप सबको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ रहे कि नहीं आ रहे। सारे सवाल हैं बेहतरीन तरीके से, ये मान लीजिएगा। आप कहीं भी पढ़ाओ साइंस, बिल्कुल जबरदस्त तरीके से चैप्टर कंप्लीट करा दे रहे तुमको, एक परसेंट दिक्कत नहीं होगी। अब आगे भी बताने जा रहे, बात समझ लेना। तो पहले तो मुझे बता दो समझ में आ गया कि नहीं आ गया, और जिनको आ गया हो तो वीडियो को लाइक कर दो। तो बेटा घड़ी सुस्त कब चलेगी? सुस्त मतलब स्लो, गर्मियों में। और घड़ी फास्ट कब चलेगी? ठंडियों में, क्योंकि गर्मी में जो पेंडुलम की लंबाई होगी वो बढ़ जाएगी तो आवर्तकाल भी बढ़ जाएगा, और आवर्तकाल बढ़ने का मतलब समय ज्यादा लग रहा, समय मतलब धीरे चल रही घड़ी। और ठंडियों में पेंडुलम की लंबाई कम हो जाएगी तो आवर्तकाल भी, समय भी कम लगेगा, इससे यह पता चलेगा आवर्तकाल घटेगा और घड़ी तेज चल रही है, इसका मतलब आराम से बता सकते हो, ठीक है, बहुत बढ़िया। हाँ जबरदस्त तरीके से आप बता सकते हो, एक एक सवाल बिल्कुल क्लियर कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद आगे बात करते हैं। आगे बेटा अगला सवाल बहुत बढ़िया है, अगला सवाल देख के तुम्हें मजा आ जाएगा। क्या है तो इधर देखना, झूला झूलते हुए कोई लड़की, कोई लड़की खड़ी हो जाए, खड़ी हो जाए तो उसके आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो उसके आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
सब में आंसर यही आते, बढ़ेगा घटेगा, पहले बढ़ेगा फिर घटेगा, हर एक कॉन्सेप्ट बच्चे। और ये सवाल तब तक तुम्हें नहीं आते जब तक तुम सीखते नहीं हो अच्छे से, ठीक है। और जब सीख जाओगे तो मजा आ जाएगा, ठीक है। देखो भाई, गांव में तुमने देखा होगा गुड़िया के दिन होते, बसंत पंचमी वाले दिन आप सबने देखा होगा, ये कोई पेड़ की शाखा होती है, ये एक प्रकार से पेड़ की शाखा होती है, पेड़ की शाखा में ये क्या होते, डोरिया रस्सी बंधी होती, और एक प्रकार से ये एक प्रकार से पटरा पड़ा होता जिसमें लड़कियां, लड़की है कोई लड़का है, क्या हो रहा है, झूल रहा है, ठीक है। ये लड़की बैठे बैठे झूल रही है और ये दोनों क्या है, रस्सी है झूले की। और लड़की जब बैठी बैठी झूल रही है, लेकिन लड़की क्या हो जाए, अचानक से खड़ी हो जाए, मतलब इस लड़की की लंबाई पहले डोरी की तुलना में इतनी थी, अब लड़की खड़ी हो गई, तो लड़की जब खड़ी हो जाएगी तो इसकी लंबाई इस डोरी की तुलना में इतनी हो जाएगी, नहीं हो जाएगी। इससे यह पता चला कि जब लड़की बैठी थी तो डोरी की जो लंबाई थी वो लड़की की लंबाई की तुलना में ज्यादा थी, और जब लड़की खड़ी हो गई तो डोरी की लंबाई लड़की की लंबाई की तुलना में क्या हो गई, उसके सापेक्ष में कम हो गई। क्लियर है? तो कहने का मतलब है जैसे ही कम हुई, इसका मतलब है जो टी होए वो एल से डिपेंड है, और लड़की के खड़ी होने पर लंबाई क्या हो गई, झूले की डोरी की कम हो गई, तो आवर्तकाल भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो यहां पर याद कर लेना, अगर झूला झूलते समय कोई लड़की अचानक से झूले में खड़ी हो जाए तो उसके आवर्तकाल पे क्या प्रभाव पड़ेगा, घटेगा। आवर्तकाल क्या हो जाएगा, घटेगा। ठीक है, तो इतनी बात तुम मुझे कमेंट करके बताओ, समझ में आया है कि नहीं आया है? आ गया? अगर आ गया है तो बता दो बेटा। ईएमआरएस की वैकेंसी अगस्त सितंबर में आएगी। हाँ, ये साइंस की क्लास सारे एग्जाम में काम आएगी, मान लीजिएगा। मोनो दादा कह रहे सर आप क्लास कितने दिन से ले रहे हो? ये पहली क्लास है आज साइंस की, और अभी तक तो पॉलिटी का डेमो चल रहा था। जिन लोगों को अगर लगा हो कि हाँ पॉलिटी पूरी बिल्कुल बेहतरीन तरीके से पढ़नी है और सारे सब्जेक्ट जीके के कवर करने, मैंने पहले बताया, आप सब जाके तुरंत गूगल प्ले स्टोर पे PHOENIX ACADEMY Unnao app download करो, ये हमारा नंबर है व्हाट्सअप, और तुरंत इस बैच में जाके इनरोल हो जाओ अगर आपको लेना है। बिल्कुल बेहतरीन तरीके से विश्व एक एक चीज की प्रैक्टिस तक का कराई जा रही है, ठीक है। और रही बात, जब इस बैच को आप ले रहे हो तो ये महंगा पड़ रहा, तो सभी के लिए नया बैच लॉन्च हुआ है फाउंडेशन बैच 2.0, जो 3499 का पड़ेगा, लेकिन अब 1750 का मिलेगा, राम 50 लगा लोगे और 10 अप्रैल से पहले अगर लोगे तो, क्योंकि इसमें सबसे खास बात है मैथ, जीके, हिंदी, रीजनिंग सब एक जगह एक साथ मिल रहा है।
चलो, तो आशा करते सारी बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है, ये समझ में आ गया? हाँ बहुत बढ़िया, शाबाश। चलो बेटा, BIHAR POLICE के लिए भी ठीक है, सारे एग्जाम के लिए ठीक है, डोंट वरी। अब तुमने झूला, भाई झूला थोड़े झुलवाने जाएँगे तुमको हम, झूला तो तुमको खुद झूलना होगा, तो खुद ही देख लोगे। चलो अब बेटा यहीं पर सवाल समझ लेना बहुत ध्यान से। अगला सवाल बहुत प्यारा है, क्या है तो इधर सुन लो। झूला झूलती हुई लड़की के बगल में, लड़की के बगल में कोई अन्य लड़की आकर बैठ जाए, अन्य लड़की आकर बैठ जाए, अन्य लड़की आकर बैठ जाए तो उसके आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो उसके आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? अब मैंने क्या बताया, बहुत ध्यान से बात समझना बच्ची, इस क्लास की पीडीएफ भी वहीं पर मिलेगी, डोंट वरी, ठीक है। हाँ, अब ये वाला सवाल भैया बहुत प्यारा है, बताओ बताओ भैया। अब मैंने कहा कि इस लड़-, झूला झूलते समय इस लड़की के बगल, ये जो लड़की बैठी थी इसके बगल में कोई दूसरी लड़की आकर बैठ गई भाई, ये भी बैठी ये भी बैठ गई, कोई दूसरी अन्य लड़की आकर बैठ गई है। तो अब भैया, अब सिंपल सी बात है, जब झूले के पटरे पर एक लड़की बैठी झूल रही है आसाम से, दूसरी लड़की आकर बैठ जाएगी, तो तुम बताओ क्या झूले की स्पीड कम हो जाएगी या आवर्तकाल कम हो जाएगा या बढ़ जाएगा? खुद बताओ।
अब इधर बात सुन लो, कोई लड़की आकर बैठ जाए और कोई बैठ जाए कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि आपने फार्मूला क्या पढ़ा हुआ है, T proportional to under root L upon G. यहां पे तीन चीजें पढ़ी हैं, आवर्तकाल, लंबाई, त्वरण। तो कोई अन्य लड़की आकर बैठ जाए, अन्य लड़की आकर बैठने का मतलब क्या है, सिर्फ और सिर्फ उसका द्रव्यमान ही तो बढ़ा है या भार बढ़ा है। और आपको पता है इस फार्मूले में कहीं पर द्रव्यमान का कोई प्रभाव नहीं है, कोई प्रभाव नहीं है। जब द्रव्यमान का कोई प्रभाव नहीं है, द्रव्यमान शब्द कहीं यूज नहीं हुआ, भार शब्द कहीं नहीं यूज हुआ, तो याद करना आवर्तकाल पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, मतलब नो इफेक्ट, मतलब नो इफेक्ट। बता सकते हो आप? अब बताओ तुम समझ में आया कि नहीं आया? अब बताओ समझ में आया कि नहीं आया? जबरदस्त तरीके से। पीयूष जी कह रहे हैं सर ऐसा पढ़ाइए पीडीएफ की जरूरत ही नहीं पड़े। बिल्कुल बच्चे वैसे ही पढ़ा रहे हैं, आप पढ़ो तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो धमाकेदार तरीके से। समझ में आ गया? तुमको खुद सोचना है, कोई लड़की आकर बैठ गई तो उसका भार ही तो बढ़ रहा, तो क्या कहीं पर भार की बात की गई? देखो पूरे एक से लेकर दस तक का हमने बता दिए, इस चैप्टर के जितने भी सवाल थे सारे सवाल, इससे ज्यादा सवाल नहीं आते। हमने कहा था सिर्फ याद कर लेना, तो क्या सिर्फ ये। तो पहले तो बताओ सरल आवर्त गति के जितनी भी चीजें बताई तुमको समझ में आई हैं कि नहीं आई हैं, बस इतना कमेंट करके बता दो। हाँ बहुत बढ़िया, शाबाश, बहुत अच्छे समझ में आ गया, शाबाश। अब मेरे बच्चे बहुत ध्यान से बात समझना, क्या बताने जा रहा हूं तो मेरी बात सुन लेना। अब साइंस में एक सवाल बहुत प्यारा तुमने सुना होगा अदिश राशियों का, जिसको बोलते हैं क्या, स्केलर क्वांटिटी। और एक होता है बच्चे सदिश राशि, सदिश राशि जिसको बोलते हैं वेक्टर क्वांटिटी। दोनों में फर्क इतना होता है कि जो अदिश राशि होती है उसमें सिर्फ और सिर्फ क्या होता है, परिमाण, जिसको बोलते हैं मैग्नीट्यूड।
और सदिश राशि में परिमाण तो होगा, परिमाण के साथ साथ डायरेक्शन भी होगा, मैग्नीट्यूड भी होगा, साथ में डायरेक्शन दिशा भी होगी। वो क्या होता? वो होती वेक्टर क्वांटिटी और ये होती बच्चे स्केलर क्वांटिटी। इतना फर्क है दोनों में, ठीक है। अब सवाल बहुत अच्छे से आते हैं कि निम्नलिखित में से कौन अदिश राशि है, निम्नलिखित में से कौन सदिश राशि है, इसका सवाल ये आता है। तो बेटा बहुत अच्छे से याद कर सकते हो। अदिश राशि की जब तुम ट्रिक याद करोगे तो क्या याद करोगे, तो याद कर लेना उस समय, ये बहुत प्यारी ट्रिक याद कर लेना, उस समय की आर्द्रता को चाबी दो, उस समय की आर्द्रता को चाबी दो, बस इसी से तुम्हें याद हो जाएंगे सारे के सारे। ऊ से क्या बनेगा? ऊ से बेटा ऊर्जा बनेगा। अगर ऊ से ऊर्जा है तो ऊ से उष्मा भी हो जाएगा, याद कर लेना। क्लियर है? फिर बेटा सा से, सा से क्या याद करोगे? सा से तो ऑलरेडी कुछ ना याद करो, आप यहां पे डायरेक्ट देख लेना। समय, समय ऑलरेडी यहां पर आ गया, समय लिख लेना। ऊर्जा हो गया, उष्मा हो गया, समय हो गया, फिर की से कार्य याद कर लेना, आ से आयतन याद कर लेना, द्रा से द्रव्यमान याद कर लेना, ता से ताप याद कर लेना। एक एक सवाल बिल्कुल रट रट मारना, ठीक है। चा से चाल याद कर लेना, बी से विद्युत धारा याद कर लेना, और दो से बेटा दाब याद कर लेना। ये तो हो गए ट्रिक के माध्यम से जितनी भी अदिश राशियां थी। इनके अलावा अदिश राशियों में अगर मैं बात करूं, एक तुमने डेंसिटी वर्ड सुना होगा, घनत्व, वो भी बच्चे इसी में शामिल है। एक तुमने सुना होगा लंबाई, लेंथ, ये भी इसी में शामिल है। और एक तुमने सुना होगा सरफेस टेंशन, पृष्ठ तनाव, जिसके कारण वर्षा की बूंदें गोल होती हैं, क्यों? तो पृष्ठ तनाव कारण। तो इतनी बच्चे हमने तुमको चीजें भौतिक चीजों में बताई राशियों में, जो एक प्रकार से अदिश राशियों के उदाहरण है। अब तुमसे सवाल जाए जैसे कहे कि निम्नलिखित में से कौन अदिश राशि है, स्केलर क्वांटिटी है या नहीं है, तो आप इसको आराम से बच्चे क्या कर सकते हो, बता सकते हो, डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। तो बताओ, बता सकते हो, कोई दिक्कत है? नहीं। बताओ जल्दी, है किसी को दिक्कत?
चलिए सिंपी कुमारी सर आपकी राइटिंग बहुत सुंदर है, thank you बच्चे। अब यहां पे बात आती है सदिश राशियों की, तो जब सदिश राशि की बच्चे बात आ जाए तो इसकी ट्रिक देख लेना। क्या याद करोगे? विषुवत बल की तीव्रता, विषुवत बल की तीव्रता, ट्रिक बस इतना याद कर लेना। कैसे तुम्हें याद करने सारे, तो मैं बताता हूं। वी से बेटा क्या याद करोगे? विस्थापन, जिसको बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट। वा से वेग, और जब वेग है तो संवेग भी होगा, संवेग है तो आवेग भी होगा, आवेग है तो कोणीय वेग भी होगा। और बेटा जब ता है, ता से त्वरण हो गया और बल से ऑलरेडी बल हो गया। तीव्रता में आ जाओ, तीव्रता में एक याद कर लेना, विद्युत तीव्रता, इलेक्ट्रिसिटी इंटेंसिटी, और एक याद कर लेना चुंबकीय तीव्रता। चुंबकीय तीव्रता और विद्युत तीव्रता, ये दोनों उदाहरण इसके हो गए। तो कुल मिला के ये हो गई अदिश राशियां, सदिश राशियां। बता सकते हो बच्चे आराम से बेटा, हर नेहा जी बेटा हर पेपर में काम आएगा, चाहे आप UPSC सीसेट दो चाहे जो दो, हंड्रेड परसेंट हर पेपर में तुम्हारे काम आएगा, डोंट वरी, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई होगी। अब एक तुमको और साइंस का कॉन्सेप्ट बताते हैं जो बच्चों को याद ही नहीं होता, जो उनको समझ में नहीं आता है। हाँ, सवाल उनका हंड्रेड परसेंट गलत होता है, लेकिन आज सीख जाओगे, आज के बाद गलती नहीं करोगे। चलो अब बेटा आ जाओ बहुत ध्यान से, एक चीज मैं तुमसे बात करने जा रहा हूं, सिर्फ किसकी? जल की। जल की बात करने जा रहा हूं, बात समझ लेना बहुत ध्यान से। दो चीजें तुम मुझे बता दो, जल जमता कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर है? जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, जिसको बोलते हैं हिमांक, इंग्लिश बोलते हैं फ्रीजिंग पॉइंट। क्लियर है? बर्फ किस पर बनती है? जीरो पे। दूसरी बात, जल उबलता किस पर है? और जिस तापमान पर उबर, उबलता है, बॉइलिंग होता है, उसको बोलते हैं क्वथनांक, और क्वथनांक जो होता है वो हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड होता है। सेंटीग्रेड में मैं बात कर रहा हूं, अभी केल्विन फॉरेनहाइट इसको कोई हमने बात ही जिक्र ही नहीं की है।
ठीक है, इतनी बात समझ में आई नहीं? अब मेन चीज बात समझ लेना, जब जमता है हिमांक जीरो पे, क्वथनांक सौ पे उबलता है, मतलब तुम्हें समझ में आ गया होगा। तीसरी बात समझ लेना, जल का घनत्व अधिकतम, मैक्सिमम घनत्व कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर होता जल का? चार डिग्री सेंटीग्रेड पर। पढ़े हो कि जल का सर्वाधिक घनत्व कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर? चार पे। बेटा अब एक तुमने फार्मूला पढ़ा होगा, घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन, density equal to mass upon volume. तो एक बात बताओ मेरे लाल मेरे बच्चे कि जब घनत्व अधिकतम है कितने पे? चार पे, और घनत्व का अपोजिट कौन है? आयतन। जब घनत्व अधिकतम है चार पे तो न्यूनतम वही उतने डिग्री पे क्या होगा? आयतन होगा। तो जब जल का अधिकतम घनत्व की बात की जाए तो चार डिग्री सेंटीग्रेड, लेकिन जब मिनिमम आयतन की बात करेंगे, न्यूनतम आयतन की, मिनिमम आयतन की, तो कहने का मतलब क्या है, कितने डिग्री सेंटीग्रेड लगेगा? चार डिग्री सेंटीग्रेड ही तो लगेगा, चार डिग्री सेंटीग्रेड ही तो लगेगा मेरे लाल मेरे बच्चे। इतनी बात समझ में आ गई आप सबको? बताइए फटाफट, इतनी बात समझ में आ गई है? जब न्यूनतम आयतन चार डिग्री सेंटीग्रेड पे, अधिकतम घनत्व चार डिग्री सेंटीग्रेड पे। इधर मेरी बात सुन लेना बहुत ध्यान से, इससे यह पता चला जो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है, एक डिग्री सेंटीग्रेड है, दो डिग्री सेंटीग्रेड है, तीन डिग्री सेंटीग्रेड है, चार डिग्री सेंटीग्रेड है, जब जल को हम जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर चार तक ले जाएंगे तो यहां तक आयतन इसका क्या होगा? आयतन इसका क्या होगा? जब न्यूनतम आयतन चार डिग्री सेंटीग्रेड तक है, मतलब न्यूनतम चार पे तो उस तीन पे उससे ज्यादा, इस पे इस पे ज्यादा होगा। तो न्यूनतम आयतन जब चार पे है तो जीरो से चार तक जाने पर आयतन क्या हो रहा बेटा? घटता है। जीरो से चार तक जाने पर, जीरो से चार तक जाने पर आयतन क्या हो रहा मेरे लाल? घटता है ना। बताओ, जीरो से चार तक गए, आयतन क्या होता जा रहा है? घटता जा रहा है। अगर इस लाइन को ऐसे ना बनाओ तो ऐसे बना लेना मेरे बच्चे, बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट है ये। मान लीजिए किताबों में भी ढूंढोगे तो ढूंढते रहोगे। ये क्या होता जा रहा, एक प्रकार से कह लेना घटता जा रहा।
चार तक गए और न्यूनतम आयतन, आयतन घटता गया। क्लियर है? इतनी बात समझ में आ गई है? जीरो से चार तक। अब एक बात बताओ, चार के बाद आयतन क्या होगा? बढ़ना चालू होगा। यहां तक आयतन घट रहा था, चार के बाद आयतन बढ़ने लगा, चार तक चार के बाद आयतन बढ़ने लगा। सवाल कैसे आता है पेपर में, तो मेरी बात समझ लेना, आंखें खुल जाएंगी। जल को, जल को दो डिग्री सेंटीग्रेड से दस डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करने पर उसके आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? बता भैया, उसके आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? सवाल है, पेपर तो आजकल इसके ही डिमांड कर रहा है। तुम रेलवे के एसआई का पेपर दोगे, कांस्टेबल का दोगे, एलपी का दोगे, टेक्नीशियन का दोगे, एसएससी दोगे, हर एक एग्जाम दोगे साइंस में। क्या साइंस में तुम ये पढ़ के जाओगे कि उष्मा का मात्रक कैलोरी, ऊर्जा का मात्रक जूल? बेटा सवाल ये है तुम्हारे, कैसे बताना चाहिए? तो कहने का मतलब है ये सवाल तुम्हें बताना है, क्या प्रभाव पड़ेगा, ऑप्शन तुम्हें बताना है। देखो आंसर आने लगे, घटेगा सर, और, और बताओ क्या प्रभाव पड़ेगा? घटेगा, बढ़ेगा कि कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा? क्या आंसर आएगा? देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। इधर सुन लेना मेरे भाई, सबसे बड़ी बात इसने क्या बोल दी, दो से दस। अगर ये सिर्फ इतना बोलता दो से तीन, दो से तीन या दो से चार तक, तो डायरेक्ट आंसर रखा था घटता, डायरेक्ट आंसर रखा था घट जाएगा। लेकिन इसने बात बोल दिया दो से दस तक, इसका मतलब है दो से चार तक जाएंगे तो आयतन पर प्रभाव क्या पड़ेगा? पहले घटेगा, लेकिन चार के बाद जब दस तक जाने की बात आएगी तो अब भाई घटेगा कहां पे? बढ़ेगा। तो कहने का मतलब यहां पर आंसर क्या लगेगा? यहां पर आंसर तुम्हारे एग्जाम में छपेगा, पहले घटेगा फिर बढ़ेगा, पहले घटेगा फिर बढ़ेगा। किसका आयतन बेटा? जल का। ये तुम्हारा आंसर हो जाएगा, पहले घटेगा फिर बढ़ेगा। बताओ आया मजा तुम्हें? अगर सिर्फ इतना तुमसे पूछता दो से चार डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करने पर जल के आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो सिंपल सी बात सिर्फ और सिर्फ घटता। लेकिन दो से दस मैंने कहा और यहां पे तुम्हें समझाया भी था कि जीरो से चार तक जाओगे तो जल का आयतन घटता है, उसके बाद बेटा बढ़ता है सिर्फ। तो बताओ कितने लोग बता ले गए? अभी और सवाल पूछ रहे हैं तो बताना भैया। अगर मैं तुमसे कह दूं जल को पांच डिग्री सेंटीग्रेड से दस डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करते हैं, गर्म करने पर उसके आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, बताओ भैया, कितने लोग बता पाएंगे? हाँ, कितने लोग बता पाएंगे पांच डिग्री सेंटीग्रेड से दस डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करने पर उसके जल के आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? देखते कितने लोग इस कॉन्सेप्ट को समझ पाए हैं। बहुत बढ़िया, सब पास। ऋषि बाबा, ममता, बहुत प्यारा, इन लोगों ने पकड़ लिया। मैंने कहा था चार के बाद सिर्फ बढ़ता है और मैंने यहां पर पूछा है पांच के बाद, मतलब चार तक कोई नामो निशान नहीं है, तो इसका मतलब आयतन यहां पे सिर्फ और सिर्फ क्या होगा? बढ़ेगा। बता ले गए भाई, बता ले गए भाई, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सब बात, सब बात, मजा आ गया बेटा। अगला सवाल, बारह डिग्री सेंटीग्रेड से चार, तीन डिग्री सेंटीग्रेड तक, सॉरी पांच डिग्री सेंटीग्रेड तक जल को गर्म करने पर उसके आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, बताओ। बारह डिग्री सेंटीग्रेड से पांच डिग्री सेंटीग्रेड तक लाने में उसके आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
देखते हैं कितने लोग इस सवाल को बता पाते हैं। प्रिया पोरवाल कह रही है पहले बढ़ेगा फिर घटेगा। देखो जितने लोग सिर्फ बता रहे हैं घटेगा, बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि मैंने बताया है चार के बाद आयतन बढ़ता है, और मैंने तो आपसे सिर्फ इतना ही पूछा ना बारह से पांच तक, तो बच्चे बारह से पांच, जब इधर से आप जाते थे तो बढ़ रहा था, लेकिन जब इधर से आओगे तो लाइन बेटा गिरती हुई नहीं चली आ रही है, मतलब आयतन यहां पर क्या हो जाएगा बारह से, कहने का मतलब है कि बारह से इधर से इधर आ रहे हो कम की ओर, तो कम की ओर आने पर आयतन क्या हो रहा है, घट रहा है। आप फिगर देख के नहीं बता पा रहे हो मेरे लाल, बस तुमसे उल्टा ही तो किया था, जब आप इधर से इधर जा रहे थे बढ़ रहा था, इधर से इधर आ रहे हो तो घट रहा है मेरे लाल। अभी भी कंफ्यूज हो रहे हो। लेकिन यहां पर अगर तुमसे यह कह देता कि बारह डिग्री सेंटीग्रेड से तीन डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करने पर जल के आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, अगर मैं ये बात पूछ लेता तो सिंपल सी बात थी, बारह से तीन तक, और मामला बदल कहां पे जाता है चार पे, तो बारह से पहले चार तक आओगे तो क्या आएगा, घटेगा पहले, और चार के बाद कहां पहुंचना है, तीन पे, तो इधर की ओर मार रहे हो रास्ता, इधर की ओर रास्ता मार रहे हो तो चार से तीन पहुंच रहे हो, ये देखो चार से तीन पहुंच रहे हो तो क्या लाइन जा रही है, पहले बारह से चार तक आए घटता हुआ, चार से तीन तक पहुंचे बढ़ेगा। कहने का मतलब है पहले घटेगा फिर बढ़ेगा। भाई देखो कितना अच्छा कॉन्सेप्ट हमने तुमको समझाया है जल के बारे में। जल का असामान्य प्रसार होता है, चाहे जैसे सवाल पूछ ले तुम उड़ा के रख दोगे। तुम लोग कमेंट करके बताओ ये कॉन्सेप्ट समझ में आया कि नहीं आया। तुम लोग मुझे कमेंट करके बताओ ये कॉन्सेप्ट समझ में आया कि नहीं आया। देखते हैं कितने लोगों को समझ में आ गया। बहुत बढ़िया बेटा, शाम को सात बजे क्लास होगा, शाम सात बजे डेली क्लास होगा। चैनल सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो भैया। आ गया? चलो सभी लोग बेटा कमेंट करके बताना एक सवाल बहुत ध्यान से।
जल का, ये बताइए, बहुत सिंपल सा सवाल पूछ रहा हूं, मनुष्य का सेंटीग्रेड में तापमान कितना होता है? ठीक है, इसका कमेंट करके आप बताइएगा जब क्लास ओवर हो जाए कमेंट बॉक्स में। क्लियर है? और आप बताइए क्लास कैसी लगी, और सभी लोग वीडियो को लाइक कर देना जितने लोग वीडियो देख रहे हो। इसकी पीडीएफ मैं आपको बता दूं कहां पर आपको दूंगा मैं, इसकी पीडीएफ आपको मिलेगी यहां पर, गूगल प्ले स्टोर से phoenix academy Unnao app download कर लो। किसी प्रकार की समस्या है इस नंबर पे कॉल कर लो जबरदस्त तरीके से, ठीक है, हाँ जबरदस्त तरीके से। और जितने भी लोगों में बता दूं SCIENCE SPECIAL बैच पढ़ना चाहते हैं तो राम ट्वेंटी कूपन कोड लगा सकते हैं, जिसमें फिजिक्स केमिस्ट्री बायो पूरा पढ़ सकते हो लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ पाँच सौ निन्यानवे के साथ, ठीक। अब जो बच्चे बता दें नया बैच है फाउंडेशन बैच 2.0, मैथ जीके हिंदी रीजनिंग सब तैयार करो, राम 50 कूपन कोड लगाओ 1750 में, जिसमें तुमको ये त्रिशूल बैच 3.0 इतना वाला मिल जाएगा, मैथ का मिल जाएगा और महासंगम बैच मिल जाएगा, तार्किक बैच मिल जाएगा, सारे बैच एक जगह फाउंडेशन बैच में, ठीक है। तो साथियों विदा लेते हैं, मिलेंगे आपको एक नई क्लास में कल शाम सात बजे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।